हाँ जी दोस्तों, तो आशा करता हूं आपके हाल बिल्कुल बेहाल होंगे मेरे मई 24 वाले दोस्तों के। तो अब बस अपने एग्जाम के कुछ ही लम्हे, कुछ ही मंथ, कुछ नहीं अभी तो बहुत मंथ बाकी है, पूरे 5 महीने बाकी है। अगर अभी भी आपने कुछ नहीं करा है, अभी भी अगर आप वापस से करोगे revision, अगर अच्छे से भी अगर आप शुरू करोगे तो भी बहुत कुछ अच्छे से सब कुछ निपट जाएगा एग्जाम तक। तो अपना CA final का New Syllabus स्ट्रिक्टली, उसके लिए बहुत सी क्वेरी आई थी सर पूरा आप जो 5 महीने की revision strategy बता दो कि कैसे क्या क्या सीक्वेंस में रिवाइज करना है, कितने नंबर ऑफ डेज देने हैं, किसके सब्जेक्ट को क्या क्या देना है, फलाना डीगरा, कैसे आपको सप्लीमेंट्री जो मॉड्यूल है self paced module उसको कैसे रिवाइज करना है, तो वो सब लेके आज अपन पहुंचे। तो सर सबसे पहले एक बेसिक, 5 महीने के अंदर हमको कितनी बार रिवाइज करना है। देखो आइडियल revision बता दूं, मिनिमम 3 बार पूरा revision चाहिए ही चाहिए होगा, प्लस एक मैं आपको दूंगा एक स्मार्ट revision, हेमंत सर का एक स्मार्ट revision, वो आपको एक अलग से करना है। जो जो भी इंपॉर्टेंट चीजें मैं बताऊंगा आपको क्या है। 3 फुल revision प्लस एक स्मार्ट revision, ये अपन को 5 महीने के अंदर पूरा करना है, अच्छे से करना है। तो चलो अपन नीचे उतर सबसे पहले तो ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको मेरे Telegram Channel पर दे दूंगा, Telegram Channel का नीचे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, और ये भी <laughs> नहीं, आप सॉरी आप डायरेक्ट जाके CA Hemant Somani Telegram channel का आप सर्च कर सकते हो, ग्लोबल सर्च का ऑप्शन आता है, ठीक है। अब चलो ये अपनी स्ट्रेटेजी होने वाली है। पहले तो सीक्वेंस ऑफ सब्जेक्ट कि सर किस सब्जेक्ट का किस सीक्वेंस में है, पर इसके भी पहले ध्यान रखो कि तुम जो अभी करने वाले हो ना revision, उसको शुरू करने के पहले जितना भी अपना मटेरियल, नोट्स, क्वेश्चन बैंक, फलाना डीगरा जो भी तुमको चाहिए, I hope आपने सब कुछ इकट्ठा कर लिया। ये नहीं कि आप जैसे जैसे पढ़ रहे हो फिर धीरे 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 थोड़ा इकट्ठा करो ना, जो भी चाहिए अब एक बार फर्स्ट revision के टाइम पे पूरा अच्छे से समराइज कर लो। इवन फर्स्ट revision होने के पहले या फिर फर्स्ट revision आप एफआर पढ़ लो तो एफआर का फटाफट 4-5 घंटे लो, एक बार वो सब समेटो, फिर एसएफएम का एसएम का revision आया तो एसएम का पूरा सब कुछ एक फाइनल आपने समेट के रख दिया। तो आपको ये तो रखना ही रखना है, मतलब ये नहीं कि आप एंड टाइम पे नोट्स ढूंढो अब इससे करूंगा इससे करूंगा ना, बिल्कुल फाइनल कि यही वाले मुझे नोट्स रिवाइज पे रखने हैं। अगर आपको लग रहा है कि दूसरे revision का भी दूसरे वाली बुक के ये चैप्टर अच्छा है तो उसको फाड़ के, उनके चैप्टर को फाड़ के आपकी जो मेन बुक है उसके साथ लगा लो। मतलब सब कुछ एक समराइज करना है, इसके अंदर कोई भी ज्यादा बर्डन नहीं दिखना चाहिए। जो जो काम की चीजें वो वो अपने साथ रखनी है, बाकी सब साइड में रखना, ठीक है। तो अब ये आई है सर, अब सीक्वेंस क्या करना है, सब्जेक्ट का सीक्वेंस, एफआर फिर एएफएम फिर डीटी फिर आईडीटी फिर ऑडिट। एएफएम मतलब अपनी एसएफएम तो पहले थी, ये सीक्वेंस में चलना है अपनी। एफआर क्यों सबसे पहले उठाना है सर? पहले तो मैंने आपको न्यूमेरिकल चीजें सारी सबसे पहले रखनी है, उसमें भी एफआर सबसे पहले इसलिए उठाना है क्योंकि फर्स्ट एग्जाम होता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एफआर का ही। तो आपका जब बिल्कुल जैसे थर्ड revision हुआ, थर्ड revision में आपने फर्स्ट बार में एफआर कर लिया, फिर एंड तक पहुंचोगे आप, एंड तक पहुंचोगे तो बाकी सब भूल जाओगे। मतलब एफआर क्योंकि आपने यहां तक पहुंचे तो एफआर फर्स्ट में करी थी तो वो भूल जाओगे, होता है सबके साथ होता है, कोई बड़ी बात नहीं, सबके साथ होता है, हर एक ह्यूमन बीइंग के साथ यही होता है। तो फिर एफआर आप वापस से उठाओगे क्योंकि एफआर के लिए आपको स्टार्टिंग का गैप पाँच से सात दिन मिल जाएंगे, क्योंकि एफआर फर्स्ट पेपर है तो उसमें 1.5 डेज का लोड नहीं, तो उसमें आप ना पाँच से सात दिन वापस से जब एग्जाम की जस्ट पहले रिवाइज करोगे तो आपको अच्छा टाइम मिल जाएगा। इसलिए एफआर आप भूल भी गए वापस अच्छे से रिवाइज हो जाएगा, इस वजह से मैंने एफआर पहले रखा है। फिर एएफएम न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है उसके साथ रखो, और सेकंड पेपर भी इसी का होता है। फिर डीटी आईडीटी, उसके बाद लास्ट में ऑडिट। ऑडिट लास्ट में क्यों? ऑडिट हमारा एक बहुत ही प्यारा सा नन्ना मुन्ना बच्चा जो आजकल थोड़ा सा बड़ा हो गया है CA final में आने के बाद, तो अब ये बड़ा बच्चा आपको याद करने में बहुत प्रॉब्लम आएगी ऑडिट को, मतलब एक बार याद होगा वो मैं खुद कराता हूँ, और जिनको नहीं पता है ऑडिट का बिल्कुल Free Fastrack Batch YouTube पे अवेलेबल है, वो आपको बिल्कुल मिल जाएगा मेरी प्लेलिस्ट पे यूट्यूब पे, बिल्कुल यूट्यूब पे फ्री मिल जाएगा आपको मिल जाएगा। और उसका एक एफएक्यू वाली वीडियो अपलोड कर रखी है कि Free Fastrack Batch में क्या कैसे फ्री कवर रहेगा क्या रहेगा, वो एफएक्यू वाली वीडियो देखना, ठीक है। चलो वो छोड़ो। पर ऑडिट लास्ट में लेने का रीजन है कि थ्योरी सब्जेक्ट है, आप जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार भूलोगे, जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार भूलोगे। बिल्कुल ये तो होता ही है, एक बार मैं भी पढ़ाता हूँ मैं याद करा देता हूँ, पर अगर तुमने टच में ना रखी तो भूलोगे। ये तो बिल्कुल एक ह्यूमन नेचर है ना, ह्यूमन बीइंग का, तो वो आप भूलोगे। तो इसलिए आप इसको लास्ट में रखो कि एग्जाम तक बिल्कुल एंड में टच में रहे, आप बिल्कुल एंड तक रखोगे तो दिमाग में बिल्कुल टच में रहेगी ऑडिट आपके, इसीलिए इसको मैं हमेशा लास्ट में सजेस्ट करता हूँ। मैंने पर्सनली मेरे एग्जाम टाइम पे भी इसको लास्ट में लिया था और मैंने खुद ने भी इसी टाइप के शेड्यूल फॉलो करते हैं। हमारे दो सब्जेक्ट एक्स्ट्रा थी, उसको कहीं बीच में घुसाया हुआ था, बाकी मेन मैंने भी यही फॉलो करा था, ठीक है। अब मैं नंबर ऑफ डेज पे ज्यादा ध्यान नहीं दूंगा, मतलब यहाँ पे आपको बता देता हूँ इतने इतने डेज देने हैं आपको एक एक सब्जेक्ट को। फर्स्ट revision पे आपको इतने नंबर ऑफ डेज देने हैं, एफ आर को तेरह, एफ एम को नाइन, डी टी को एट, I D T को एट, ऑडिट को टेन, टोटल फोर्टी एट डेज। तो अब ये आपको पीडीएफ में दे भी दूंगा, आपको Telegram Channel पे वहां से ले लेना, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले लो, वो आपकी इच्छा है जो भी। बाकी Telegram Channel में Free Notes वगैरह आपको देता रहता हूँ, वो भी आपको चाहे तो ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो अब ये फोर्टी एट डेज आपके यहाँ पे हो जाएंगे। सेकंड revision में अब आपको एफ आर को एट डेज, एफ एम को सिक्स वन डिग्री ऐसे देने हैं, थर्टी वन डेज यहाँ पे हो जाएंगे। थर्ड revision में ट्वेंटी सिक्स डेज हो जाएंगे। मतलब आपको ऐसे ऐसे डेज रिड्यूस करने हैं, धीरे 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 करके डेज रिड्यूस करने हैं, ठीक है। तो मेन चीज मुझे आपको बतानी है कि आपको डेज जो रिड्यूस कर रहे हो ना, साथ में अपने पढ़ाई का कंटेंट भी रिड्यूस करना है कि तेरह दिन फर्स्ट बार एफआर में दे रहे हो, नेक्स्ट बार आठ दोगे, क्योंकि फर्स्ट बार आप करोगे। फिलहाल तो मुझे आशा है पूरा, क्योंकि आपने अभी ये जो मैं revision स्टार्ट करने की बोल रहा हूँ ना, वो आप मानो फर्स्ट जनवरी दो हज़ार चौबीस से revision स्टार्ट करने की बोल रहा हूँ, फर्स्ट जन फर्स्ट जन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, तो उसमें एटीन फेब तक ये हो जाएगा, फोर्टी एट डेज जोड़ोगे तो थर्टी वन डेज जोड़ोगे ट्वेंटी मार्च तक ये हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स जोड़ोगे फिफ्टीन मार्च तक, ये फिफ्टीन अप्रैल तक ये हो जाएगा। पर इसके पहले I hope आपने एक बार एफआर अच्छे से वापस रिवाइज कर ली होगी, एफआर या फिर कोई भी सब्जेक्ट है, ठीक है ना, नहीं भी करे तो कोई बात नहीं, पर कर ली तो ज्यादा अच्छा है। अब रीजन बीइंग ये, आप फर्स्ट बार एफआर उठाओगे तो आपने बहुत सारी चीजें, आपने बहुत सारे क्वेश्चन करोगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट वापस समझोगे, सब कुछ करोगे। तो अब आपको मेन पता है क्या करना है, एफआर का ओनली नहीं बोल रहा, सारे सब्जेक्ट का बोल रहा हूँ। एक तो क्वेश्चन मार्किंग सेलेक्ट करते जानी है कि इस बार मैंने पचास क्वेश्चन करे इस चैप्टर के, अगली बार मुझे ये पैंतीस ही करने, अगली बार ये तीस ही करने, अगली बार ये पच्चीस या बीस ही करने हैं या फिर आठ दस ही करने हैं। तो वो क्वेश्चन सिलेक्शन आपको करते रहना है। और आपको सारे क्वेश्चन बार बार करने की जरूरत नहीं है, आपको तो पांच क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन एक ही तरीके के लगभग, पर एक दो एक दो नए एडजस्टमेंट है उसमें, एक दो एक दो नए एडजस्टमेंट है, बाकी लगभग सेम है। तो आपको पांचों बार बार नहीं करने, एक क्वेश्चन कर लिया, रिमेनिंग चार में क्या नए एडजस्टमेंट है वहां पे उस क्वेश्चन पे टिक करो, पूरा कट करके एक टिक करो और यहाँ पे लिख दो कि ये इसमें नया एडजस्टमेंट ये वाला है और इसको ऐसे ऐसे सॉल्व करना है। हिंदी इंग्लिश जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो ऊपर ही ऊपर समझा दो कि इसमें ये है, क्वेश्चन में ये दिया हुआ है, इसलिए जब क्वेश्चन में ये दिया हुआ हो तो अपन को ऐसे करना है, क्वेश्चन में ये दिया हुआ हो तो अपन को ऐसे करना है, ये करके चलो। मैं जनरली ऐसे ही करता था। इवन मैंने तो एफ आर एफ एम वगैरह की कॉन्सेप्ट बुक एक अलग बना ली थी, उसके अंदर मैंने लिख दिया था कि जब आप भी चाहो तो बना सकते हो भाई, बिल्कुल कॉन्सेप्ट बुक एक अलग से, नॉर्मल कॉन्सेप्ट बुक नहीं बनाना बोल रहा मैं आपको, उसके अंदर आपको लिखना है बिल्कुल हिंदी में, तो मैंने पूरी हिंदी हिंदी जो मेरे को कंफर्टेबल लगता था उसके हिसाब से मैं लैंग्वेज बिल्कुल लिखता था कि अगर क्वेश्चन में ऐसा दिया हो और ये एडजस्टमेंट हो तो मुझे ऐसे ऐसे स्टेप लेके ऐसे ऐसे सॉल्व करना है। मैंने पूरा ऐसे बनाया था। फिर एक बार वो मैंने जैसे पढ़ लिया ना, फिर क्वेश्चन दिमाग में आती, पहले मेरी कॉन्सेप्ट बुक में दिमाग में आती थी और मैं ऐसे ऐसे स्टेप लगा के सॉल्व कर लेता था उसको। तो आप भी चाहो तो कर सकते हो सेम चीज। और वही हर एक क्वेश्चन में पांचों के पांचों बार बार नहीं करने, एक क्वेश्चन करके बाकी पे लिख देना है कि इसके अंदर ये नया है तो ये होगा, बाकी कट कर देना। क्वेश्चन फिल्ट्रेशन याद से करना, वरना एंड टाइम पे बहुत दिक्कत आने वाली। बार बार सारे क्वेश्चन नहीं होते, सारे क्वेश्चन हाथ से करने हैं क्या सर? अब ये वाली बात भी लिख लो अगर तुमको याद नहीं रहे हो तो। हैंड रिटन सारे करने हैं क्या? ना, जो केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको लग रहे हैं कुछ कुछ न्यूमेरिकल के, वो वो हाथ से करो सारे। CA final है भाई, अपन ट्वेल्थ का सीबीएसई बोर्ड नहीं दे रहे यहाँ पे, ठीक है ना, नहीं पॉसिबल होता सारे क्वेश्चन हाथ से करना। जो इंपॉर्टेंट आपको लग रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, या वो कर लो, या फिर एंड में आपको मैं बताऊंगा कि मॉक टेस्ट पेपर भी देने आपको एक दो, तो उस वक्त हाथ से कर लेना, ठीक है। सारे हाथ से नहीं हो सकते, पर हाथ से करना मॉक टेस्ट एटलीस्ट जरूरी है, तो मॉक टेस्ट करो, या फिर इसके कुछ कुछ क्वेश्चन हाथ से करो ताकि हैंड रिटन प्रैक्टिस हो, क्या गलती हो रही है हाथ से लिखते हुए वो पता पड़े, वो तो कंपलसरी है। तो मॉक टेस्ट मैं ज़्यादा सजेस्ट करता हूँ कि मॉक टेस्ट हाथ से कर लेना, ठीक है ना, मॉक टेस्ट कर लेना। आप चाहो तो फर्स्ट revision के बाद मॉक टेस्ट दे सकते हो, या फिर फर्स्ट के बाद कुछ कुछ बच्चे कंफर्टेबल नहीं होते तो आप सेकंड revision के बाद मॉक टेस्ट दे सकते हो, ठीक है ना, चलेगा। अब मॉक टेस्ट देना इसलिए जरूरी है क्योंकि टाइम मैनेजमेंट आपको पता पड़ता है कि आप कवर कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। प्लस हाथ से जब करते हैं ना अपन, तब कुछ कुछ गलतियां पता पड़ती है, तब कुछ कुछ गलती निकलती है कि यार ये ये गलतियां हो रही है हाथ से करते हो, कैसे इंप्रूव करना है। प्लस अपन को प्रेजेंटेशन का पता रखना है कि यार ये ये प्रेजेंटेशन रखनी है। अब आपको कोई टेस्ट सीरीज खरीदने की जरूरत है क्या? आपकी इच्छा पे है। और कौन सी खरीदे ये सब कुछ नहीं है, गाँव के मर्जी हो खरीदो भी, वरना नहीं भी खरीदो तो खुद आईसीआई के एमटीपी उठा लो, कहीं से भी कोई से भी मॉक उठा लो और घर पे आके सॉल्व कर लो अच्छे से। फिर एंड में उसके आंसर की से खुद चेक करना कि आपने उसके हिसाब से नोट्स टू अकाउंट्स बनाए थे क्या, उसके हिसाब से करे थे। बाकी कोई भी आपको ऐसी टेस्ट सीरीज नहीं मिलेगी मार्केट में बिना फालतू मैनिपुलेटिव टेस्ट सीरीज चलती है, बहुत चलती है कि हमारे हमारे क्वेश्चन एग्जाम में आते पॉसिबल ही नहीं है, फालतू बातें, वो वो चीज़ें नहीं होती है, वो सब फालतू की मार्केटिंग टेक्निक है। अब आप चीज़ें समझते हो ज़्यादा। विवेक बिंद्रा जी जब हमारे ऐसी हरकतें कर रहे हैं तो आप तो क्या ही समझो देखोगे, फिर बाकी लोगों का तो क्या ही करना है। तो इसीलिए बोलूँगी वो उन मतलब ऐसे पेड टेस्ट जाना जरूरी नहीं, आपकी इच्छा हो तो ले सकते हो, वो नहीं, पर ऐसे कंपलसरी नहीं है। बच्चों का हर बार ये आता है कि सर लेनी ही है क्या, नहीं जरूरी नहीं, तुम्हारी इच्छा हो तो तुम देख लो, ठीक है।
ये अपना ये वाला हो गया, ठीक है। अब उसके बाद सर ये फर्स्ट revision में आप कुछ भूल रहे हो, छह सब्जेक्ट तो है हमारे, उसके अलावा बाकी भी तो सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल है, भूल नहीं रहा हूँ, ऐसे ही भूल गई है। मतलब अभी तक यार उन्होंने निकाला ही नहीं है कि तुमको एग्जाम देना कैसे है, मतलब उन सेल्फ मतलब ऑनलाइन देना है, कंप्यूटर पे देना है, पर अब तक सेंटर लोड नहीं हो, कुछ नहीं हो, तो कैसे देना है। तो ठीक है, इसीलिए मैंने इसको क्या करा, अगर सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल का सब कुछ हो जाता है, सब कुछ तय हो जाए कि अभी मतलब तुम वीडियो देख रहे हो उस वक्त हो जाए कि नहीं सब कुछ ये हो गया कि ये इसी जगह सेंटर पे देना और ये ये डेट आ गई एग्जाम के, सब मॉड्यूल आ गए, ऐसा कुछ हो जाए, सबसे पहले बाकी सब छोड़ो, सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल को तैयार करके उसके एग्जाम देके निपट के आओ, एक बार दिमाग से झंझट निकलेगी, ठीक है। पर अभी ऐसा सीन नहीं है, अभी ऐसे ही थोड़ा अनाउंसमेंट देगी, ऑफिशियल अनाउंसमेंट देगी कि इस इस डेट को हमारे एग्जाम है, वो है ब्रांड दिख रहा है, इस इस सेंटर पे है। तो इसीलिए जब तक क्लियर नहीं है, ये सारे जितने भी सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल आपको है ना, मतलब सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल दो घंटे टोटल मिला के, सारे को मिला के दो घंटे आपको जो भी शांति ना बैठे अच्छा लगे जो, उन दो घंटे आपको मिला के आपको तैयारी करनी है। मेनली लोअर एस सी एम पी, रोज के दो दो घंटे आप तैयारी करो, रोज के दो दो घंटे तैयारी करो, ठीक है, रोज के दो दो घंटे तैयारी करो। पर जैसे ही आईसीएआई रिलीज कर दे, जैसे आईसीएआई रिलीज कर दे, क्योंकि मैंने अभी तो आपको फिफ्टींथ अप्रैल ही दी है डेट, अभी तो और भी है ना, एग्जाम तो बाद में होगा ना, फिफ्टींथ अप्रैल तक ही मैंने अभी आपका थर्ड revision खत्म करा है। तो मैंने इसी वजह से सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल की वजह से और एक फोर्थ revision स्मार्ट revision ये रोका हुआ, इसलिए मैंने आपको स्पेयर डेज दिए अभी। तो अब जैसे एक रोज के एक दो एक दो घंटे करो आप टोटल सारे सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल मिला के जो भी आपको लग रहा है, पर जैसे ही आईसीएआई डेट दे दे कि नहीं अब हो गया हमारा, ये ये फिक्स हो गया सब कुछ सेंटर वगैरह, उस वक्त बाकी चीज हटा के बीच में जहां पे भी अगर यहाँ पे हो तो यहाँ पे रुक के लो और एस सी एम पी सबसे पहले खत्म करो, पाँच सात दिन टोटल दो इनको पूरा पढ़ पुड़ा के अच्छे से, एक बार दिमाग से झंझट फ्री हो कि हाँ भाई ये नहीं, क्योंकि इनके बिना अपन एग्जाम में नहीं बैठ सकते, दिक्कत अपने साथ ही है। तो एक बार ये पूरा निपटा दो। अभी तक आईसीएआई की अनाउंसमेंट प्रॉपर नहीं है सेंटर वगैरह, इसलिए मैंने इनको अलग रख रखा हुआ है, ठीक है। पर जैसे आ जाए यहाँ पे तुम हो या यहाँ पे भी हो, तो एक बार ये पहले फिर पढ़ो लो एस सी एम पी पाँच सात दिन दो और वो जाके निपटा के आ जाओ पूरा का पूरा, ठीक है। और सेम ऐसे ही बाकी के सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल का भी। अब सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल क्या सिलेक्शन करना है, कौन से सब्जेक्ट रखनी है लो एस सी एम पी के अलावा, क्योंकि ये तो कंपलसरी है, वो एक बार मॉड्यूल वगैरह रिलीज होने दो, उसके पहले अपन नहीं एनालिसिस कर सकते, ठीक है ना। उसके लिए अलग वीडियो बना दूंगा जब मॉड्यूल रिलीज हो जाएगी कि आपको कौन से सब्जेक्ट में जाना चाहिए, क्या ज़्यादा कम सही लगे, ठीक है। ये अपने तीन revision हो गए। उसके बाद अपना एक बचेगा फोर्थ revision. फोर्थ revision एक स्मार्ट revision है रेदर देन फुल revision, इसमें नहीं है, इसमें अपन केवल तीन चार दिन देने वाले, तीन चार दिन जो आपको कंफर्टेबल है। जस्ट आपने थर्ड revision खत्म करा है, ये सारे हो गए, सब कुछ हो गया। अब आपको एफआर के revision के जस्ट पहले, एफआर एग्जाम होगा ना, एफआर का एग्जाम फर्स्ट होगा, तो इसके पहले आप एफआर उठाओगे पाँच से सात दिन, ठीक है ना, पाँच से सात दिन आप एफआर उठाओगे। और ये जब पाँच से सात दिन आप एफआर उठाओगे उस वक्त आपको एक मॉक टेस्ट पेपर देना ही देना है एफआर का, उस वक्त एक दो क्वेश्चन अच्छे अच्छे कंसोलिडेशन वगैरह के हैंड रिटन प्रैक्टिस करने हैं अच्छे से, ठीक है ना। तो ये अब ये एफआर उठाने के पहले जब भी एग्जाम की डेट आए, एज्यूम कर लो कि फिफ्थ मई आ गई, तो उसके पाँच सात दिन पहले एक एमटीपी सॉल्व करनी है, या फिर फर्स्ट मई आ गई, वो एग्जाम की डेट अब वो पाँच सात दिन तो ऊपर नीचे होगी। तो ये आपने पाँच सात दिन इसको दिए, उस पाँच सात दिन को देने के पहले ये फोर्थ revision होगा अपना, जिसके अंदर एसएफएम के टॉप क्वेश्चंस और थ्योरी, थ्योरी और टॉप क्वेश्चंस दोनों एक दिन के अंदर रिवाइज करो। टॉप क्वेश्चन के आपकी खुद के लिए प्रिपेयर होनी चाहिए, तो आपको हैंड रिटर्न करने हैं वो, क्योंकि ना एफआर में तो पाँच सात दिन दे सकते हो, पर बाकी सब्जेक्ट में केवल 1.5 डेज होंगे आपके पास, तो उस वक्त आप हैंड रिटर्न कुछ नहीं कर पाओगे। इसीलिए एफआर के जस्ट पहले एफएम रियलाइज कर लो, उसके हैंड रिटन क्वेश्चन कुछ कुछ इंपॉर्टेंट, सारे तो नहीं होंगे ना, कुछ कुछ हर एक चैप्टर से दो तीन दो तीन उठा लिए जो आपके इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिवाइज कर लिए, इंपॉर्टेंट या हार्ड जो आपको लगते हैं कि यार 1.5 डेज में जब अगर मैंने ये चैप्टर उठाऊंगा तो उस वक्त उलझ जाऊंगा, तो इसीलिए अभी उठा लो जस्ट। तो इसको उठाने के बाद तो आपके एसएफएम का पेपर बहुत नजदीक है तो याद रहेगा वो, तो उस वक्त फटाफट रिवाइज हो जाएगा, इस वजह से आप यहाँ पे उठा लो। और थ्योरी भी इसी की इसी वक्त उठा लो, फिर बाद में जब आप वन पॉइंट फाइव डेज में वापस से रिवाइज करोगे तो बहुत क्विक क्विक रिवाइज होगा, तो इसलिए एक दिन देना ही देना है यहाँ पे। मैंने भी पर्सनली एग्जाम टाइम पे मैं नहीं करा था। कस्टम एफटीपी मुझे थोड़े दिक्कत वाला लगता है, दिक्कत वाला इन द सेंस थ्योरी सब कुछ आता है ईजी है, ऐसा कुछ नहीं है, कस्टम एफटीपी बहुत ईजी है, पर थ्योरी कुछ कुछ चीज़ें याद करनी पड़ती थी, तो इसलिए मैंने कस्टम एफटीपी को भी एक दिन अलग से दिया था। इसके बाद पहले ये एफ दिया, फिर मैंने कस्टम एफटीपी को एक दिन और दिया स्मार्ट revision में, ठीक है ना। फिर उसके बाद ऑडिट, ऑडिट को दो तीन दिन देना ही है वापस से। ऑडिट के लिए मैं क्यों नहीं बताना भी नहीं है कि क्यों नहीं देना, आप पूछोगे भी नहीं, भूल जाओगे ऑफकोर्स, सीधी बात है। उसके बाद 1.5 डेज के अंदर कितना याद करोगे एक बार में, तो इसलिए अब भी आपने अगर याद करा होगा स्मार्ट revision के अंदर, तो उसके बाद जब ऑडिट का पेपर होगा 1.5 डेज में जब आप प्रिपेयर करोगे तो फटाफट याद आएगी चीज़ें, ठीक है। तो ऑडिट को कोशिश करना पूरा कर लो, पूरा नहीं तो जो आपको हार्ड लगता है चैप्टर वो कर लो दो तीन दिन में, वैसे तो पूरी हो जाएगी दो तीन दिन में, अब तो फोर्थ revision के टाइम, ठीक है। तो ये फोर्थ स्मार्ट revision, तो ऐसे अपना तीन तो ये रिवाइजन पहुंचे, अपने तीन फुल revision हो गए, एक स्मार्ट revision हो गया और ये अपने self paced module लग रखा है, ये डिस्कस कर लिया। अब उसके बाद लास्ट डे revision शेड्यूल मैं आपको बाद में दे दूंगा 1.5 डेज के, वो तो बाद में मैं youtube channel पर मिल जाएंगे, आप सब्सक्राइब कर लेना, Telegram Channel पर भी मिल दे दूंगा मैं आपको पीडीएफ, वो मैं बाद में दे दूंगा, ठीक है ना, वो बात की बात है। अब सर कुछ टिप्स एक बार ध्यान रख लो, कुछ फटाफट निपटाता हूँ, ज़्यादा जल्दी नहीं खींचूंगा। एबीसी एनालिसिस करे मत जाना एग्जाम में, जो जो करके गए हैं भाई अभी लास्ट के तीन चार टाइम में किसी भी सीनियर से पूछ लो, बहुत बुरी लगी है उन लोगों की, मानते नहीं है बच्चे, अब मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ उसका तो भगवान भरोसे, तुम ना मानो तो, पर मत करके जाना एबीसी एनालिसिस। आईसीआई नहीं करता पेपर बनाते वक्त एबीसी एनालिसिस, ध्यान में रखो ये चीज़, ठीक है ना। तो आप एबीसी एनालिसिस मत करो, सब कुछ करो। अब तो एमसीक्यूज भी आ गए तीस तीस नंबर के, बहुत बुरी लगने वाली है। आईसीआई बी और सी कैटेगरी में से ही एमसीक्यूज पूछता है तो वो ऑटोमेटिक ए कैटेगरी बन जाता है, तो इसलिए ध्यान रखो, मत करो। मॉक टेस्ट में का मैंने आपको बता दिया, वो देना ही देना है। उसके बाद फर्स्ट और सेकंड revision आप जब करोगे तब आपको याद नहीं आएगी चीजें, आपको लग रहा हो कि यार मैं तो भूल रहा हूँ, मेरे को याद ही नहीं आ रही, मैंने तो पहले भी पढ़ा था। सबके साथ होता है ये, तुमको बाद में लगेगा, इसलिए मैं अभी क्लियर कर रहा हूं कि सबके साथ होता है, इवन रैंकर्स के साथ भी होती है ये चीज तो, कि तुमको याद नहीं आने वाला, अपन अपन कोई ऐसे कंप्यूटर नहीं है, बार बार ही पढ़ेंगे, बार बार भूलेंगे, बार बार पढ़ेंगे, बार बार भूलेंगे, बार बार पढ़ेंगे, बार बार भूलेंगे, यही होता है, यही प्रकृति का नियम है, सबके साथ यही होता है। तो उस चीज की टेंशन मत लेना, पढ़ते रहना, तुम अपना पूरा देते रहना, ठीक है। सबके साथ यही होगा, इसलिए मैं अभी क्लियर कर रहा हूँ, उस वक्त डर लगता है, ठीक है ना, अभी क्लियर कर रहा हूँ ये चीज।
हर चीज़ समराइज कर लेना revision के पर्पस के लिए आपको, ठीक है ना। समराइज मतलब समरी नोट अलग बनाने की जरूरत नहीं है, पर <clears throat> जैसे मैंने बोला कि ये ये कॉन्सेप्ट है कोई लो का इतना बड़ा कॉन्सेप्ट दिया हुआ, तुमको पता है इतना बड़ा पढ़ने की जरूरत नहीं है कॉन्सेप्ट। तो मैं भी यही करता था, इतना बड़ा क्वेश्चन या कॉन्सेप्ट है, मैं यहाँ पे दो लाइन मेरी हिंदी में लिख देता था कि लास्ट टाइम पे मुझे केवल ये दो लाइन ही पढ़नी है कि प्रोविजन में ऐसा ऐसा दिया हुआ है, ऐसा ऐसा होगा और ऐसा ऐसा स्पेशल पॉइंट है, खत्म। तो इतना बड़ा मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं, केवल ये इतना से दो तीन लाइन पढ़ के जानी, उस चीज़ से समराइज कर लेना। जिस बुक से पढ़ रहे हो उसी के ऊपर एक टिक मार्क करके लिख लेना। थ्योरी के अंदर जैसे एसएफएम की थ्योरी हो गई, ऑडिट पूरी थ्योरी है, उसके अंदर हेड पॉइंट और कीवर्ड याद करना है, अंदर का पूरा डिटेल याद नहीं करना है। अगर किसी के अंदर पंद्रह पॉइंट दिए हैं तो टोटल छह से आठ पॉइंट ही याद करने हैं। पढ़ने सारे के सारे पॉइंट है, पढ़ने सारे के सारे पॉइंट है पंद्रह के पंद्रह, क्योंकि एमसीक्यू में कुछ भी आ सकता है, पर छह से आठ पॉइंट रट्टा मारने, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन पांच सात पॉइंट, पांच सात मार्क्स के आता है मैक्सिमम क्वेश्चन, तो एक पॉइंट का एक मार्क्स मिल जाएगा आपको। पढ़ने की है क्योंकि सारे एमसीक्यू में आते हैं। प्रोफेशनल एथिक्स के क्लोज नंबर के मार्क्स होते हैं। एग्जाम में केवल क्वेश्चन बैंक करें, कभी भी मत जाना भी क्वेश्चन कॉन्सेप्ट छोड़ के चले क्वेश्चन बैंक, क्योंकि अब केस सिनेरियो एमसीक्यूज बहुत आ रहे हैं, केवल फालतू के मतलब क्लेरिकल वर्क, मतलब केवल रट्टाफिकेशन वगैरह से काम नहीं होना, समझना सब कुछ है। तो ओनली क्वेश्चन बैंक से कुछ नहीं होना, पढ़ के जाना, क्योंकि आजकल बहुत ट्रेंडिंग चल रही चीज़ें, पर जिन बच्चों ने लास्ट टाइम में पेपर दिए उनसे बात कर लो भाई, मेरी नहीं मानो तो, तो वो खुद बता देंगे क्या चला हुआ है, ठीक है। ये चलो छोड़ो, निमोनिक वाला पॉइंट हटाओ अभी। तो ये हो गया है अपना, ये मैं पीडीएफ आपको Telegram Channel पर शेयर कर दूंगा। बाकी मैंने आपको बता ही दिया है CA final audit strictly as per new syllabus, आपको Free Fastrack Batch मिल जाएगा मेरे youtube channel पे ही पूरा। बस एक उसका एफएक्यू वाला वीडियो है, वो मैंने चीज़ें समझा रखी है, वो एक बार याद से देख लेना। एक एफएक्यू की Free Fastrack Batch के अंदर क्या क्या कवर करके प्लेलिस्ट है, उसमें से आप जाके देख लो, प्लेलिस्ट पर आपको मिल जाएगी सारी वीडियोस स्टार्टिंग में, ठीक है। चलो okay, tata bye bye see you. ये पीडीएफ आपको Telegram Channel पे मिल जाएगी।